इंसान तब समझदार नहीं होता जब वह बड़ी बड़ी बाते करने लगता है बलकि समझदार तब होता है जब वह छोटी छोटी बातों को समझने लगता है दोस्तों दूसरों के विववार को अपने मंड की शांती को नस्ट करने का अधिकार न दे जीवन में यह इतना महत्व नहीं रखता कि आप शारिरिक रूप से कितने ताकतवर है, जितना की आपका मानसिक रूप से मजबुत होना कई बार आपके द्वारा कहे सहानु भुती भरे दोशब किसी को जीवन में कठीन से कठीन समस्या का सामना करने का मनोबल दे देते है जो वेक्ती निरंतर शोक करते रहते हैं उन्हें जीवन में कभी सुक नहीं मिलता लोगों को उसी रूप में स्विकार करें जैसे वे है जिसका कर्म शुद्ध है और जिसके साधन भी शुद्ध है उसे माणना चाहिए कि सफलता अवश्य मिलेगी अंजान होना इतने शर्म की बात नहीं जितना सीखने के लिए तैयार ना होना है वेक्ति अपने विचारों से निर्मीत एक प्राणी है वह जो सोचता है वही बन जाता है जीवन में कभी भी किसी को बेकार ना समझे क्यूकि बन पड़ी घड़ी भी दिन में दो बार सही समय को बताती है कोवरे से एक अच्छी बात सिखने को मिलती है कि जब जीवन में रास्ता न दिखाई दे रहा हो तो बहुत दूर तक देखने की कोशिश वेर्थ है एक एक कदम चलते चलो रास्ता खुलता जाएगा खुशिया तो चंदन की तरह होती है किसी और के माथे पर लगाओ तो अपनी उंगलिया भी महक उठती है जरूरी नहीं कि सारे सबग किताबों से ही सीखे जाए कुछ सबग जिन्दगी और रिष्टे भी सिखा देते है मिट्टी की पकड़ ही मजबूत होती है संगमर मर पर तो हमने अनेको को फिसलते देखा है आशाय ऐसी हो जो मंजिल तक ले जाए मंजिल ऐसी हो जो जीवन जीना सिखा दे जीवन ऐसा हो जो सम्मंदों की कदर करे और सम्मंद ऐसा हो जो याद करने को मजबूर कर दे सच्चा मित्र वह है जो हमारे गुन दूसरों को बताता है पर हमारे अउगुन हमें बताता है एक अच्छा रिष्टा हमेशा हवा की तरव होना चाहिए खामोश मगर हमेशा आसपास रिष्टे चाहे कितने भी बूरे हो लेकिन कभी भी उन्हें मत तोड़ना क्योंकि पाणी चाहे कितना भी गंदा हो प्यास नहीं तो आग तो बुझा ही देता है धन से हम जीवन की सारी सुक सुविदा तो हासिल कर सकते है पर जीवन में इस सुकुन केवल अच्छे कर्मों से ही आता है दोस्तो पाणी की एक बुन गर्म तबे पर पड़े तो मिट जाती है कमल के पत्ते पर गिरे तो मोती की तरह चमकने लगती है सिम्प में गिरे तो खुद ही मोती बन जाती है बस सब संगत का फर्क है बुरा समय आपके जीवन के उन सत्यों से सामना करवाता है जिनकी आपने अच्छे समय में कभी कलपना भी नहीं की होती है कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका कितना मुश्किल अतित रहा है आप हमेशा फिर से शुरू कर सकते है समय का जितना सही उपयोग करोगे मंजिल से उतना ही जल्दी मिलोगे यकिन तो सबको जूट पर होता है सच तो अक्सर साबित करना पड़ता है संगर्शों की धूप में जो जलते है वह बुझ भी जाए अगर तो भी रोश्नी करते है जिन्दगी में सब से ज़ादा दुख दिल तूटने पर नहीं यकिन तूटने पर होता है हार से मट डरो क्योंकि हारना भी सफलता का एक हिस्सा ही है तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए खुश रहिए और हमेशा मुस्कूराते रहिए ठैंक्स पर वोचिंग